नमस्कार, जय हिंद साथियों। एक बड़ी खबर आ रही है तेलंगाना से। जी हां, तेलंगाना के सिकंदराबाद में आज सुबह से ही सेना भर्ती की नई सैन्य भर्ती योजना अग्निपथ को लेकर बड़ा प्रदर्शन चल रहा था और इसी प्रदर्शन में प्रदर्शनकारियों को रोकने के लिए पुलिस ने फायरिंग की है और इस फायरिंग में एक युवक की मौत की खबर भी सामने आ रही है। दूसरी ओर तीन ऐसे युवक हैं जिनके घायल होने की स्थिति बताई जा रही है और स्थिति इससे ज्यादा भी और गंभीर सामने आ रही है। जी न्यूज की ओर से इस बात की पुष्टि की जा रही है कि सिकंदराबाद में बड़ी जो ये घटना हुई है जिसमें एक युवक की मौत की खबर है वो सामने आई है। आखिरकार देश में इस तरीके के हालात कैसे बन गए, इसके ऊपर सरकार क्यों नहीं सोच रही है? देश के युवा आज किस स्थिति में जा रहे हैं, ये देश की सरकार को जरूर सोचना चाहिए। सिकंदराबाद में वाकया ये था कि युवा आज सुबह से ही लगातार इकट्ठा हुए, वहां एकजुट हुए। एकजुट होने के पश्चात युवाओं ने वहां ट्रेनों में आगजनी की। आगजनी के बाद वहां प्रशासन ने उनके साथ कॉम्बिनेशन बैठाने की कोशिश की। लगातार उन्होंने आंसू गैस के गोले या अन्य जो भी उनकी प्रक्रिया है उन्होंने कोशिश की, लेकिन युवा माने नहीं तो उनके ऊपर फायरिंग करके उनको रोकने का प्रयास किया गया, जिसमें एक युवक की मौत हो गई है। जी हाँ साथियों, मैं सभी साथियों से हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा, यहाँ एक मार्मिक अपील रहेगी हमारी कि आप प्रशासन के साथ कॉम्बिनेशन करके ही आंदोलन करें। प्रशासन की जो सीमाएं हैं उनसे हटके आंदोलन ना करें, क्योंकि इसमें आप अपने परिवार के चाहते हैं, अपने परिवार की ओर जरूर देखें, क्योंकि प्रशासन की भी सहनशीलता की एक सीमाएं होगी और उस सीमाओं के बाहर आपको पता है जब कानून की सीमाएं लांघी जाती है तो कानून के रक्षक उसमें कुछ ना कुछ अपनी प्रतिक्रिया देंगे और उस प्रतिक्रिया में आप लोग शिकार हो जाएंगे, जो एक बेहद ही गलत है। आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी कि ऐसी जो प्रक्रियाएं सामने आ रही है इनसे बचें। सिकंदराबाद की जो घटना हुई है उसके बाद पूरे देश में ऐसा हो सकता है, क्योंकि आगजनी और ट्रेनों में रोकथाम, रेलवे स्टेशन के ऊपर ट्रैक जाम होने की स्थितियां पूरे देश से आ रही है और प्रशासन अब थक के कहीं ना कहीं ऐसे कदम उठाएगा, क्योंकि किसान आंदोलन में भी ठीक ऐसे ही हालात हुए थे और उन्हीं किसानों की कौम के आप बच्चे हो तो आपको उनको देखना चाहिए। जो परिवार आपका इंतजार कर रहे हैं उन परिवारों के सामने आप ऐसी स्थिति ना छोड़े। हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है कि युवा आगजनी जैसी घटनाओं का जो अधिकार है उसको इस्तेमाल ना करें। आपको ऐसा अधिकार नहीं है कि आप सरकारी संपत्तियों में राजद्रोह की किसी कंडीशंस में आप उसको फॉलो करें या ऐसे नुकसान पहुंचाएं। तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, पूरे हिंदुस्तान के युवाओं से एक बड़ी अपील है कि ये आप ना करें, क्योंकि हाँ आप सबका यही कहना है कि हम तो खत्म हो गए हैं, क्योंकि जब ऐसी योजना आ गई है, उनके एग्जाम एनरोलमेंट रिजल्ट रद्द हो गए, वो अगर इस तरीके से खुद को मानते हैं, लेकिन अपने परिवार को सर्वोपरि माने, क्योंकि ये जितनी भी भर्तियां हैं ये ये बाद में हुई है। सबसे पहले आपको परिवार ने समाज में आपको खड़ा किया है, आपके परिवार को आपका समाज किस तरीके से रिप्रेजेंट करेगा आपको पता है इस बात का। तो आप बिल्कुल भी आगजनी है जो भी लोकतांत्रिक तरीकों से बाहर की जो सीमाएं उनको ना लांगे, लोकतांत्रिक तरीके के अंतर्गत ही प्रदर्शन करें। विशेष तौर पे आपको बता दूं कि प्रशासन के साथ सहयोग से अपना प्रदर्शन करें, क्योंकि प्रशासन से जैसे ही आप बातचीत करेंगे प्रशासन आपके साथ रहेगा। और कई जगह से प्रशासन से ऐसी तस्वीरें आ रही है कि प्रशासन ये बोल रहा है कि हम कैसे कार्रवाई करें, ये युवा हमारे ही तो बच्चे हैं। तो इतनी अच्छी भावनाएं प्रशासन की ओर से हैं, तो प्रशासन को भी मजबूर ना करें, क्योंकि प्रशासन की भी उनकी भी जिम्मेदारियां। जैसे आप अपने परिवार को चलाने के लिए सेना में जाने के लिए जो जिम्मेदारी आपने सर पे मान रखी थी, इसी प्रकार से उनके ऊपर भी जिम्मेदारियां हैं। सो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है पूरे हिंदुस्तान के युवाओं से, सभी हिंदुस्तान के अच्छे और जो युवा सेना को अपना सर्वोपरि मानते हैं उनके लिए हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप आगजनी ऐसी घटनाएं ना करें, बिल्कुल गलत है। आप लोकतांत्रिक तरीकों से अपने पार्लियामेंट के जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उनसे या जो जो लोकतंत्र के हिस्सों में जो जो आपके अधिकार हैं उनका पालन करते हुए प्रोटेस्ट करें, ताकि आपके परिवार का जो भविष्य है उनके चिराग बुझे ना। क्योंकि प्रशासन लगातार इसमें लगा हुआ है और प्रशासन ने ये स्पष्ट किया है कि जब सीमाएं लांघी जाती है तो हमें हमारे कानून की रक्षा के लिए जो ऊपर से आदेश आते हैं उनको पालन करना पड़ते हैं, और ऊपर के आदेश आपको पता है कि किस कंडीशंस और किस आधार के ऊपर तय किए जाते हैं। सो जितने भी साथी हैं सेना भर्ती की तैयारी करते हैं, आपकी मांगे जायज है, सरकार जरूर सुनेगी। और सबसे बड़ी चिंता का सवाल ये कि अभी तक देश के सबसे ऊपरी मंदिर, न्याय के मंदिर में इसको लेके किसी भी प्रकार की सुनवाई शुरू नहीं हुई है। ये बेहद ही दुर्लभ है, बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है। लेकिन हमारी निरंतर इसको लेके कोशिश है, युवाओं से हम्बल रिक्वेस्ट कि आखिर बार बार हम इसलिए रिक्वेस्ट करें क्योंकि आप अपने परिवार के लिए बेहद ज्यादा जरूरी है, उस परिवार के गुजारा के लिए। तो उम्मीद है कि युवा इसका जरूर पालन करेंगे और लोकतांत्रिक मूल्यों के आधार पर प्रदर्शन करेंगे। Video के अंत तक बने रहने के लिए पूरे AD Army Point परिवार का दिल से शुक्रिया। मिलेंगे एक और ताजा सटीक विश्लेषण Video के साथ। आंदोलन करें लेकिन सीमाओं के साथ, लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन करें और सांस्कृतिक मूल्यों के आधार पर किसी भी मानवीय जो क्षेत्र है उनको नुकसान ना पहुंचाएं। धन्यवाद, शुक्रिया।